स्वागत करता हूँ कहानियों के इस जहां में जहां रहस्य, रोमांच और रोमांस सारी चीज़ें मौजूद हैं।
और दोस्तों, आप सुन रहे हैं James Headley chase की नई कहानी
You Must Be Kidding:Ek Khoon Aur Part 5 और इसका हिंदी वर्जन एक और खून।
आज सुनेंगे इसका पांचवा भाग।
नए सुनने वाले चैनल Subscribe कर लीजिए, साथ ही साथ प्लेलिस्ट भी चेक कीजिए जिसमें आपको Sherlock Holmes, Satyajit रे, ब्योमकेश बख्शी की बहुत ही रोमांचक और थ्रिलर कहानियां आपको सुनने को मिलेंगी। तो बिना किसी देरी के साथ
पांचवा एपिसोड शुरू करते हैं।
मिस्टर लिपेस्की, उसने कहा, ये हमारी दुकान की एक ख़ास स्पेशलिटी है। और उसने उनके सामने एक जैकेट रखी जिस पर वैसे ही गोल्फ बॉल वाले बटन लगे थे। क्यों है ना लाजवाब आइडिया? उसने दांत दिखाते हुए कहा। मिस्टर लेवाइन, लिपेस्की ने कहा, हमें एक सिलसिले में इस बटन के मालिक की तलाश है, तो क्या तुम इन जैकेट के खरीदारों के नाम बता सकते हो? जी अभी लीजिए, हम अपनी तमाम सेल का रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं। कहकर वो भीतर अपने ऑफिस में चला गया। पीछे जैकोबी और लिपेस्की वहां मौजूद जैकेटों को देखने लगे। जैकेटें बढ़िया थीं, मजबूत थीं और लिपेस्की का मन भी था कि वो एक ऐसी ही जैकेट अपने लिए भी खरीदे। लेकिन फिर उसे अपनी खूबसूरत बीवी का ख्याल हो आया। बीवी जो खूबसूरत तो थी लेकिन साथ ही झगड़ालू, जिद्दी और अफसराना भी थी, जिसे अपने खाविंद की हर बात में मीन मेख निकालने की बड़ी बुरी आदत थी। तभी लेवाइन लौट आया। क्या कोई गड़बड़ है मिस्टर लिपेस्की? उसने एक कागज़ उनकी ओर बढ़ाया जिस पर उन चार ग्राहकों के नाम थे जिन्होंने वो जैकेट खरीदी थी। नहीं, कुछ खास नहीं मिस्टर लेवाइन, लिपेस्की ने कागज़ का वो पुर्जा थामते हुए कहा। आपकी मदद का शुक्रिया। दोनों वापस अपनी कार में आ बैठे और हासिल लिस्ट पर निगाह डालने लगे। Ken Brandon, लिपेस्की ने अचानक जोश में कहा। लिस्ट में मौजूद उसका नाम ही उसकी वहां मौजूदगी को साबित करता है। अभी नहीं, जैकोबी ने शांत आवाज में कहा। अभी तो हमें यह भी नहीं पता कि उसकी जैकेट का ऐसा कोई बटन गायब भी है या नहीं। मैं शर्त लगा सकता हूं, लिपेस्की ने कहा। पिछली रात वो यकीनन वहां उस केबिन में उस लड़की के साथ था। वो दोनों एक साथ एक ही दफ्तर में काम करते हैं और ऐसे में उनके बीच इस किस्म के ताल्लुकात बन जाना कोई गैर मामूली बात नहीं है। मैंने खुद उस हाहाकारी लड़की को केवल दस मिनट देखा था और उतने में ही मेरा मामला गड़बड़ा गया था, और ब्रेंडन तो सारा दिन उसके साथ उस छोटे से दफ्तर में गुजारता है। सो मैं दावे से कह सकता हूँ कि वो पिछली रात उस केबिन में कॉरिन के साथ मौजूद था।
हो सकता है, लेकिन ये उसके खिलाफ कोई ख़ास सबूत नहीं, जैकोबी ने कहा। मैं उसे निजी तौर पर जानता हूँ और मुझे नहीं लगता कि किसी मामूली वैश्या को यूं इस तरह चीर फाड़ देने लायक उसमें हिम्मत है। लेकिन उसकी वहाँ क्राइम सीन के आसपास मौजूदगी उसे शक के दायरे में तो लाती है, जिससे हम कातिल को मार्क करने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, वो तो है, जैकोबी ने हामी भरी और पूछा, तो अब इस मामले पर आगे क्या किया जाए? हम पूरे मामले पर अपनी रिपोर्ट आगे चीफ को देंगे। लिपिस्की, जो इस नई हासिल जानकारी के आधार पर कुछ कर गुजरने को आमादा था, उसने कहा, आगे अगर वो राजी हुआ तो मैं खुद ब्रैंडन से पूछताछ कर उसकी बखिया उधेड़ूंगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले क्या हमें इन खास बटन वाले बाकी के तीन जैकेट के मालिकों से नहीं मिलना चाहिए? हाँ, लेकिन पहले देखें तो सही वो तीन हैं कौन। लिपिस्की ने कागज़ का वो पुर्जा संभालते हुए कहा, Sam McCree, deputy commissioner of works. वो तो पिछले हफ्ते से न्यूयॉर्क में है। हाँ, उसे छोड़ो। अगला नाम हैरी बेंटले का है, जो गोल्फर है। हैरी? मैं उसे जानता हूँ और मानता हूँ कि उस पर शक करना वक्त की बर्बादी है, लेकिन फिर भी मैं उसे चेक करूँगा। हम्म, और तीसरा नाम वो कौन है? Cyrus Greg. Cyrus Greg? क्या ये वही आदमी नहीं जो पाँच महीने पहले एक सड़क हादसे में मारा गया था? वो काफ़ी पैसे वाला था, सो अब उसकी मौत के बाद उसका नाम लिस्ट में होना ना होना बराबर है। तो उसे भी निकाल दिया जाए? हाँ, तो अब सिर्फ ऐसे में ब्रेंडन बचता है। मुझे याद है, जेकोबी ने जैसे उसे सुना ही नहीं। ग्रेग नए नए फैशनेबल कपड़ों का शौकीन था, पता नहीं उसकी बीवी ने उसका क्या किया होगा। बढ़िया, ऐसे ही ख्वाबों में खोए रहोगे तो पकड़ लिया हमने वहशी कातिल को, जेकोबी हड़बड़ाया। अब अपने ख्वाब से बाहर निकलो और कुछ हाथ पांव हिलाओ। मैं हेनरी बेंटले को थामता हूँ और तुम ग्रेग के बारे में और मालूमात हासिल करो। फिर हम एक साथ ही एक ही बार में पुलिस चीफ को रिपोर्ट देंगे। ठीक है, जैकोबी ने कहा और कार से उतर गया। याद रखना, लिपिस्की ने कार बढ़ाते हुए कहा, वो वहशी कातिल इन शहर की गलियों में आज़ादी और पूरी बेबाकी के साथ अपने शिकार की तलाश में निकला हुआ है और हमारे ऊपर, हमारे महकमे पर इस शहर की मासूम आवाम को कुछ भरोसा है। हमें उस भरोसे पर खरे उतरना है। जी हाँ, मैं समझता हूँ। बढ़िया, तो काम पर लग जाओ। लिपेस्की ने कार दौड़ा दी। पीछे जैकोबी वापस लेवाइन की दुकान पर पहुंचा। मिस्टर ग्रेग ने इत्तेफाकन जिस दिन इस जैकेट को खरीदा था, उससे ठीक अगले दिन उनकी एक हादसे में मौत हो गई थी।
लिवाइन ने बताया, मुझे याद है कि कैसे मिस्टर ग्रेग कोई सात महीने पहले यहाँ आए थे और उन्होंने इस जैकेट को खरीदा था। अगली सुबह जब वो अपने दफ्तर जाने के लिए निकले तो किसी ने चोरी की कार उनकी कार में दे मारी। नतीजतन मिस्टर ग्रेग की वहीं मौके पर मौत हो गई। जैकोबी को भी वो एक्सीडेंट याद था। वो एक पुलिस वाला था और उसके शहर में ऐसे हादसे होना कोई आम बात या रोज़ रोज़ की घटने वाली घटना नहीं थी। वो शहर के एक रसूखदार शख्स की हादसे में हुई मौत का मामला था जो उन दिनों मीडिया में पूरी तरह छाया था और इसलिए जैकोबी को भी इस घटना की याद थी। पता नहीं मिस्टर ग्रेग की जैकेट का क्या हुआ होगा, अब ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन हाँ, मिस्टर ग्रेग अपने पूरे वार्डरोब के लिए यहाँ मेरी दुकान पर ही डिपेंडेंट थे। उनके पास यहाँ से खरीदी गई ढेरों जैकेट और सूट थे और अब जब उस दुखद हादसे में उनकी मौत हो गई थी तो मुझे लगता है कि मिसेस ग्रेग ने वो सारे कपड़े किसी को दे दिए होंगे। मिस्टर ग्रेग के पास मोटा पैसा था, लेकिन फिर भी वो अपनी बीवी और औलाद दोनों से परेशान थे। क्या मतलब? ये बात अपने तक ही रखिएगा मिस्टर जैकोबी, लिवाइन ने राजदार आवाज में कहा। मैं और मिस्टर ग्रेग बहुत अच्छे से एक दूसरे को जानते थे और हमारे आपसी ताल्लुकात एक दुकानदार और ग्राहक के ताल्लुकातों से कहीं बढ़कर थे। हम अक्सर अपनी ज़िंदगी में घट रही घटनाओं को एक दूसरे के साथ शेयर करते थे और दोस्ती के उन्हीं पलों में मिस्टर ग्रेग ने ये बात मुझे खुद बताई थी। मामला क्या है? दरअसल मिस्टर ग्रेग ने कहा था कि उनकी पत्नी मिसेस ग्रेग एक अजीब किस्म की औरत है जिसने उन पर, अपने पति पर कभी कोई गौर नहीं किया। हालांकि खुद मिस्टर ग्रेग एक बढ़िया इंसान थे, लेकिन उनकी बीवी को अपने खाविंद से ज़्यादा अपनी औलाद में दिलचस्पी थी। जिस दिन से उनके घर में उनका बेटा पैदा हुआ था, मिसेस ग्रेग ने अपनी सारी तवज्जो अपने बेटे पर ही टिका दी थी और अपने पति से पूरी तरह जुदा हो गई थी, ये समझ लो। ओह, तो ये बात है। मिस्टर ग्रेग ने और भी कुछ कहा था क्या? नहीं, लेकिन उल्टा मैंने ही उन्हें राय दी थी कि इन हालातों में वो अपने लिए किसी महिला से दोस्ती बना ले। लेकिन मिस्टर ग्रेग खुदा का खौफ खाते एक पक्के कैथोलिक थे, सो उन्होंने मेरी इस राय को खड़े पैर नामंजूर कर दिया था। ओह, मिस्टर ग्रेग ने अकूत दौलत तो कमाई थी, लेकिन बदकिस्मती देखिए कि यही दौलत उनके पारिवारिक जीवन की गुत्थियों को सुलझाने में कोई मदद न कर सकी। मिस्टर ग्रेग एक अरसे से अपनी मौजूदा ज़िंदगी से नाखुश थे और उनकी यही फ्रस्ट्रेशन तब और बढ़ जाती थी जब उन्हें यह एहसास होता था कि उनका उनकी बीवी पर कैसा भी कोई भी होल्ड नहीं रहा था। अब अपने बेटे के पैदा होने के बाद मिसेस ग्रेग की दुनिया अब बस वही बेटा था और उस दायरे में, उस घेरे में मिसेस ग्रेग के लिए उनके पति की भी कोई हिस्सेदारी नहीं थी। हम्म, मिस्टर ग्रेग का बेटा करता क्या है?
मालूम नहीं, मैं उसके बारे में कुछ नहीं जानता। ठीक है, जैकोबी ने उठते हुए कहा। शायद मिसेस ग्रेग खुद बता सके कि उन्होंने पति के हादसे में हुई मौत के बाद उनकी उस जैकेट का क्या किया था। ओह, तो तुम उनसे पूछताछ करने की सोच रहे हो? हाँ ठीक है, लेकिन होशियार रहना, वो औरत पैसे वाली तो है ही, लेकिन साथ में बेहद रूखी मिजाज की भी है। मुझे लगता है कि किसी भी मामले में किसी पुलिस वाले का उसके घर यूं लपके आना उसे कोई ख़ास पसंद नहीं आने वाला। हम्म, शुक्रिया, हम इस बात का ध्यान रखेंगे। वैसे वो रहती कहाँ है? मिस्टर ग्रेग की मौत के बाद माँ बेटे ने अपना बड़ा मकान, वो मेंशन तो बेच दिया था और आजकल वो दोनों एकेशिया ड्राइव पर बने छोटे मगर खूबसूरत मकान में शिफ्ट हो गए हैं। ठीक है, शुक्रिया मिस्टर लेवाइन, जैकोबी ने कहा और वहां से पुलिस हेडक्वार्टर के लिए लौट पड़ा। मिस्टर लेवाइन से हासिल जानकारी के मुताबिक उसे यही ठीक लगा कि मिसेस ग्रेग जैसी खपती औरत से की जाने वाली कैसी भी कोई पूछताछ खुद उसे करने के बजाय सीधे लिपेस्की को ही करनी चाहिए। केन ब्रेंडन ने धड़कते दिल से कोरेन पर निगाह डाली। क्या तुम्हें यकीन है? उसने फंसी आवाज में कहा। हाँ, कोरेन ने कहा, वो वही कमीना है जो हमें उस रात वहां मिला था और हालांकि आज उसने अपनी दाढ़ी को हल्का छांट लिया था, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने उसे फौरन पहचान लिया। ओ माय गॉड, ब्रेंडन ने अपना सिर थाम लिया। अब ये कमीना यहाँ क्या करने आया होगा? वो मुझे चेक करने आया होगा। आखिरकार उसकी यूं यहाँ आने की कोई और वजह क्या होगी? वो तो कहना मुहाल है, लेकिन उसका यूं यहाँ आना इस बात को तो साफ साबित कर ही देता है कि उसका फिलहाल पुलिस के पास जाने का कोई इरादा नहीं। तो उसके दिमाग में कोई और फतूर होगा, वरना तो वो यहाँ आता ही क्यों? तुम इतना क्यों घबरा रहे हो केन? कोरेन ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। तुम तुम समझती नहीं हो कोरेन, केन ब्रैंडन ने कहा। मैं एक शादीशुदा आदमी हूँ और इस तरह तुम्हारे साथ किसी स्कैंडल में मेरा नाम आना मेरी उस शादीशुदा जिंदगी को पूरी तरह बर्बाद कर सकता है। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है केन। कोरेन की आंखों में चिड़चिड़ाहट उभरी। अपनी बीवी से बेवफाई करने वाले दुनिया के तुम पहले ही मर्द तो नहीं हो। दुनिया में लाखों मर्द आए दिन ऐसा करते हैं, फिर करते हैं, फिर के बाद फिर करते हैं, लेकिन इसके बावजूद कोई तुम्हारी तरह यूं शहीद बनकर नहीं दिखाता। तुम मेरी हालत को ठीक से समझ नहीं रही, केन ने डेस्क पर घूंसा मारते हुए कहा। अगर हमारी उस रात की जुगलबंदी की खबर तुम्हारे बाप या मेरी बीवी दोनों में से किसी के भी कान में पड़ गई तो मैं पूरी तरह बर्बाद हो जाऊंगा। अगर तुम्हें सचमुच इसकी इतनी ही दहशत थी तो तुम्हें उस दिन मेरे केबिन में चलना ही नहीं चाहिए था। कोरेन ने लंबी सांस छोड़ी और कहा, खैर मुझे अभी काफ़ी काम है, सो मैं अपनी टेबल पर जा रही हूँ।
उसने कहा और पलटकर अपनी डेस्क की तरफ चली गई। केन पीछे हैरान खड़ा था। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो कैसे इस झंझट से निकले। अपनी कुलीग के साथ कुछ वक्त बिताने के उसके नादान फैसले ने आज उसकी हालत बिगाड़ दी थी। हालात बड़ी तेज़ी से उसके काबू से बाहर जा रहे थे और वो खुद को उस भुनगे की तरह महसूस कर रहा था जो किसी मकड़ी के जाल में जा फंसा हो, जहां वो इस जाल से निकलने की अपनी कोशिश में जितने हाथ पांव मारता था उतना ही गहरा उसमें फंसता जाता था। तभी अचानक टेलीफोन की घंटी बजी, जिसने उसके सोच के सिलसिले को तोड़ दिया। उसने हाथ बढ़ाकर आगे रिसीवर उठाया। हेलो, उसने रिसीवर को चेहरे के पास लगाकर कहा। ब्रैंडन। दूसरी तरफ से स्टर्नवुड की आवाज़ उभरी। मुझे पता चला है कि तुम अपनी नई पोस्टिंग के अपने असाइनमेंट्स पर बड़ी मेहनत से काम कर रहे हो। सर, मैं अपनी तरफ से हमेशा ईमानदाराना कोशिश ही करता हूँ। बहुत बढ़िया ब्रैंडन, आवाज़ आई। मैं हमेशा से तुम्हारे इस कैलिबर को पहचानता था। मुझे यकीन था कि अगर तुम्हें कोई नई जिम्मेदारी दी जाए तो तुम उसे बढ़िया तरीके से निभा सकते हो। मैं तुमसे बहुत खुश हूँ Brandon. Oh, thank you so much mister Sternwood. और मेरी बेटी कैसी काम कर रही है? वो थोड़ी मूडी है, लेकिन वहाँ ऑफिस में तुम इंचार्ज हो, सो तुम उस पर उसके ऑफिस आवर्स में कंट्रोल रख सकते हो। हालांकि वो अपने काम में माहिर है और मुझे लगता है कि तुम उसकी ओवरऑल परफॉर्मेंस से निराश नहीं होगे। ओवरऑल परफॉर्मेंस? केन ने सोचा। उसकी ऐसी परफॉर्मेंस है कि अब मैं क्या कहूँ। केन, स्टर्नवुड की आवाज़ उभरी, क्या तुम लाइन पर हो? जी मिस्टर स्टर्नवुड, ब्रेंडन अपने ख्यालों से निकला और बोला, वो बढ़िया काम कर रही है। केन हालांकि कहना चाहता था कि कॉरेन का वहां से तबादला कर दिया जाए, लेकिन ऐसा कह सकने की उसकी हिम्मत नहीं हुई। बढ़िया, स्टर्नवुड ने कहा, ऐसे ही बढ़िया काम करते रहो ब्रैंडन, और कंपनी की तरफ से मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि तुम्हें तुम्हारी इस मेहनत का पूरा फल दिया जाएगा। शुक्रिया मिस्टर स्टर्नवुड, आगे भी मेहनत करते रहो और वक्त पर अपनी रिपोर्ट पेश करना ना भूलना। जी मिस्टर स्टर्नवुड, मैं आपको निराश नहीं करूंगा। बढ़िया, स्टर्नवुड ने कहा और कॉल काट दी। केन ने रिसीवर क्रेडल पर रखा और एक निगाह अपनी कलाई घड़ी पर डाली। छह बजने में पाँच मिनट थे। अगर वो चाहता तो अपना दफ्तर तभी बंद कर सकता था, लेकिन अभी उसके पास इतना काम पेंडिंग था कि उसे और कम से कम आधा घंटा लगने वाला था। तभी कॉरेन ने उसके केबिन के दरवाजे पर नॉक किया। केन ने निगाह उठाई तो पाया कि वो दरवाजे पर खड़ी मुस्कुरा रही है। मुझे किसी से मिलने जाना है, उसने कहा। तो फिर कल मिलते हैं। ठीक है, केन ने कहा। ओ केन, कॉरेन बोली, यूं इस तरह मातमी सूरत बनाए रखने से कुछ हासिल नहीं होगा। तुम चिंता मत करो, जल्दी ही सब ठीक हो जाएगा।
हम्म, ओके, बाय फॉर नाउ, कहकर वो बाहर मेन डोर की तरफ बढ़ गई। पीछे केन उसके जाते हुए कदमों की आहट सुनता हुआ सोच रहा था, क्या वाकई वो सिचुएशन को, इन परेशानियों को बढ़ा चढ़ाकर आंक रहा था। उधर कॉरेन अभी काउंटर तक ही पहुंची थी कि ठिठक गई। लूबून दफ्तर में दाखिल हो रहा था। कॉरेन फौरन सतर्क हो गई। उसने खुद को संभाला और अपने चेहरे पर प्रोफेशनल मुस्कुराहट लाते हुए बोली, वेल सर, आज के लिए दफ्तर बंद हो चुका है, सो प्लीज़ आप कल आइए। लू फौरन समझ गया कि लड़की उसे पहचान चुकी है। मेरा काम बहुत ज़रूरी है बेबी। उसने दफ्तर के दरवाजे को अपने पीछे बंद किया और कुंडी लगाते हुए बोला, वैसे अभी ब्रैंडन यही है ना? हाँ। क्या तुम उनसे मिलना चाहते हो? कॉरेन ने कहा। और तुम्हारा नाम क्या है? लू नाम है मेरा, उसने आगे बढ़ते हुए कहा, और मैं अकेले उसी से नहीं बल्कि तुम दोनों से इकट्ठा मिलना चाहता हूँ। क्यों? बस ज़रा ये पूछना चाहता था कि उस रात केबिन में हुए उस मौज मेले में कोई कसर बाकी तो नहीं रह गई थी। भीतर बैठे ब्रेंडन तक सारी बातचीत पहुंच रही थी। वो सिहर उठा। किसी अनजान भावना से उसने अपनी मेज़ के दराज में रखे रिकॉर्डर का स्विच ऑन कर दिया। अपने क्लाइंटों से बातचीत के दौरान वो अक्सर इसका इस्तेमाल करता था कि बाद में पूरी बातचीत सुनकर वो पक्का कर सके कि कोई ज़रूरी बात भूल तो नहीं गया। उसने दराज को खुला छोड़ दिया और उठकर अपने केबिन के दरवाजे पर पहुंचा। हेलो दोस्त, लूस की तरफ देखकर धूर्तता से मुस्कुराते हुए बोला, तो कल रात की मौज मस्ती बढ़िया रही ना? कौन हो तुम? किन ने पूछा, और क्या चाहते हो? तो मैं बखूबी पता है कि मैं कौन हूँ, लू ने कहा। आओ बैठकर बात करते हैं। केन ने उसे अपने केबिन के सामने कुर्सी पर बैठने का इशारा किया और खुद भी भीतर आ गया। पीछे पीछे कॉरेन भी केबिन के दरवाजे पर आकर खड़ी हो गई। केन अपनी कुर्सी पर आ बैठा। मेज की दराज पहले की तरह खुली रही। आओ बेबी, लू ने कॉरेन की तरफ देखते हुए कहा, तुम भी यहीं आ जाओ, क्यों खड़े रहकर अपने खूबसूरत पैरों को थका रही हो? बको मत। कॉरेन भीतर फाइल कैबिनेट के पास आकर खड़ी हो गई और बोली, अपनी बात पूरी करो और अपने काम से काम रखो। लो, तुम तो नाराज हो गई, लू ने कहा, पर मुझे तुम्हारा ये अक्खड़पन पसंद आया। बेहतर होगा कि हम मुद्दे की बात करें, केन ने मिमियाते हुए कहा। ठीक है, लू ने अपने दोनों हाथ हवा में लहराए, तो फिर मैं सीधे सीधे काम की बात पर आता हूँ। हम सुन रहे हैं, कोरेन ने कहा। मैं तुम दोनों के बारे में सब जानता हूँ, लू ने कहा। दोनों पर बारी बारी से निगाह डालते हुए कहना शुरू किया, पिछली रात तुम दोनों के फन टाइम के दौरान वहीं तुम्हारे उस प्रेम घरौंदे के नज़दीक एक घटिया औरत का लाइफ टाइम पूरा हो गया था।
तो इससे हमें क्या? कॉरेन ने कहा। तुम्हें इस बारे में चिंता होना चाहिए बेबी कि जब उस औरत का उस रात कत्ल हुआ था तो तुम उसी वक्त मौका वारदात के आसपास तुम दोनों मौजूद थे। याद करो कि तुम दोनों जब मुझे वहाँ टकराए थे तब भी ब्रेंडन, उसने केन की आंखों में झांकते हुए कहा, उसका चेहरा झक सफ़ेद पड़ा हुआ था और हालांकि उस वक्त मुझे उसकी वजह चांद की रोशनी लगी थी, लेकिन अब मैं जानता हूँ कि वो वजह चांद की रोशनी नहीं बल्कि कुछ और ही थी। तुम दोनों ने मुझे पेडलर्स क्रीक का रास्ता बताया था और अपनी उस मुख्तसर सी बातचीत में ही मैंने तुम दोनों में घबराहट को भांप लिया था। हमने कोई कत्ल नहीं किया, केन ने धीमी आवाज़ में कहा। मैं जानता हूँ कि तुम दोनों में से कोई कातिल नहीं है, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि ये वो तुम दोनों ही थे जो वहीं आसपास उस केबिन, उस लव नेस्ट में ऐश कर रहे थे। आज सुबह सुबह पुलिस मुझ तक पहुंच गई थी और मुझसे इस मामले में पूछताछ हुई है, लेकिन इस शहर की पुलिस की असली दिक्कत यही है कि वो अपनी किसी भी कोशिश के बावजूद मुझ पर कातिल होने का इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। उन्होंने मेरे मौजूदा ठिकाने की भरपूर तलाशी ली है और अब मैं इन हालातों में उनकी होने वाले कातिल के नामों की लिस्ट से बाहर हूँ। तुम हमसे क्या चाहते हो? कोरेन ने अधीर होते हुए पूछा। और इन सब बातों से हमारा क्या मतलब है? मतलब है, लू ने गरज कर कहा, पुलिस ने मुझसे की गई पूछताछ में मेरे पिछली रात के मूवमेंट के बारे में भी सवाल किए थे और उन्हीं सवालों में से एक जवाब में मैंने उन्हें कह दिया था कि पिछली रात हिप्पी कॉलोनियों की तरफ आते हुए मुझे रास्ते में मौका वारदात के आसपास कोई नहीं मिला था। हाँ तो फिर? कॉरेन ने कसमसाते हुए कहा। तो फिर ये बेबी, लू ने दांत चमकाते हुए कहा कि तुम दोनों बखूबी जानते हो कि मेरा पुलिस को दिया बयान झूठा है और ऐसा झूठ बोलकर मैंने तुम दोनों पर एहसान किया है। तुम्हारी इस दरिया दिली का शुक्रिया, कॉरेन ने मजबूती से कहा। और अब जब तुम अपनी इस मदद के लिए, हमारे पर किए गए एहसान के लिए हमसे शुक्रिया बटोर चुके हो तो चलते फिरते नजर आओ। वेल बेबी, लू ने आराम से कहा, ऐसी भी क्या जल्दी है, मैं अपनी पहले पूरी बात तो कर लूं। बको जो बकना चाहते हो, लेकिन तुम्हारी बकवास सुनने के लिए हम यहाँ हमेशा नहीं बैठे रह सकते, हमें और भी काम है। माहौल में अचानक आई उस गर्मी ने लू के लिए सिचुएशन थोड़ी बेकाबू कर दी थी। उसे लड़की से ऐसे हौसले की कतई उम्मीद नहीं थी। सुनो सुनो सुनो, केन ने बातचीत का सिला अपने हाथ में लेते हुए कहा, ऐसे तो ये मामला सुलझने से रहा। उसने लू की तरफ देखा और कहा, और जो तुम कुछ भी कहना चाहते हो साफ साफ कहो। ठीक है, लू ने केन की तरफ देखा और कहा, अब मैं साफ साफ कहता हूँ, जल्दी, हमें और भी काम करने हैं। कोरेन ने चिढ़कर दूसरी तरफ देखते हुए कहा, बेबी, ये देखते हुए कि मैंने तुम्हारे ऊपर कितना बड़ा एहसान किया है, तुम्हारी ये बदतमीजी और ये बेहुदा रूखापन मुझे हैरान कर रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, मुझे तुमसे कोई अच्छे बर्ताव की उम्मीद नहीं, बल्कि मुझे उस एहसान के बदले कुछ और चाहिए। केन और कोरेन ने कोई जवाब नहीं दिया। वैसे सच ये है कि, लू ने आगे कहा, अपनी मौजूदा बंजारों जैसी धक्के खाती ज़िंदगी से मैं खुद बेजार हो चुका हूँ और अपनी इस बेहुदा लाइफ स्टाइल को बदलने के लिए मुझे कुछ रकम की ज़रूरत है और मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों इस मामले में मेरी मदद कर सकते हो। तुम क्या जानते हो? कॉरेन ने फिर बीच में टोकते हुए कहा, तुम कुछ नहीं जानते। ओ बेबी, लू ने उसे घूरते हुए कहा, मैं जानता हूँ कि तुम्हारा बाप इस शहर के रईसों में अपनी मौजूदगी दर्ज कराता है। और लू ने केन पर निगाह डाली और कहा, तुम और तुम्हारी बीवी जो डॉक्टर की यहाँ रिसेप्शनिस्ट की अच्छी खासी तनख्वाह की नौकरी करती है, तुम दोनों की इतनी हैसियत तो है ही कि मेरा काम बन जाए। तुम जानते हो तुम क्या कह रहे हो? कोरिन ने चिढ़कर कहा, तुम समझ रहे हो ना कि जो तुम करना चाहते हो उसे ब्लैकमेल कहते हैं? ओ बेबी, लू ने कोरिन पर निगाह डाली और कहा, मैं सिर्फ वो कह रहा हूँ जिससे हम तीनों ही एक दूसरे की मदद से इस सारे झंझट से दूर हो सकें। मैं तुम दोनों के लिए दिए गए अपने उस मददगार बयान के बदले अपने लिए थोड़ी सी मदद मांग रहा हूँ और तुम इसे ब्लैकमेल का नाम दे रही हो। ये ब्लैकमेल है, सीधे सीधे ब्लैकमेल। पड़े कहती रहो, लेकिन तुम्हारे कहने भर से तो ऐसा होने वाला नहीं। हम पुलिस से तुम्हारी इस गैरकानूनी हरकत की शिकायत कर सकते हैं। यकीनन क्यों नहीं कर सकते, ज़रूर कर सकते हो। लेकिन अगर तुमने ऐसा किया तो मैं भी पुलिस को दिए अपने उस बयान को बदलने के लिए आज़ाद रहूँगा। और वैसे भी, उसने कॉरेन को घूरा, मुझे पुलिस का सामना करने से बहुत डर लगता है। कौन जाने उस वक्त अपने डर की वजह से मैं पुलिस के आगे क्या कुछ बक दूं। तुम ऐसा होते हुए देखना चाहोगी? सुनो सुनो सुनो, केन ने बीच में कहा, तुम कहते हो कि तुम्हें हमसे कुछ रकम चाहिए, कितनी चाहिए? देखो, मैंने तय किया है कि मैं इस पूरे मामले पर पुलिस के सामने अब दोबारा नहीं जाना चाहता, बशर्ते कि मेरे इस एहसान के बदले तुम दोनों मुझे दस हज़ार डॉलर दे दो। बोलो, क्या ख्याल है? ये सीधे सीधे ब्लैकमेलर का अंदाज था और केन ने अपने बनाने वाले का शुक्रिया अदा किया कि पता नहीं कैसे वक्त रहते उसे ये अक्ल आ गई थी कि उसने रिकॉर्डर का स्विच ऑन करके ये सारी बातचीत रिकॉर्ड कर लेने की अक्लमंदी दिखाई थी। उसे अपनी मेज़ के खुले दराज में रखे रिकॉर्डर के घूमते हुए स्पूल साफ दिख रहे थे।
तुम्हें हमसे एक भी दमड़ी नहीं मिलेगी। केन के जवाब देने से पहले ही कॉरेन बोल पड़ी, वैसे मैं जानता था कि तुम दोनों ऐसी कोई बेवकूफ़ी की बात भी कह सकते हो। उसने जेब से दो कागज़ के दो रुक्के निकालकर उन्हें केन और कॉरेन को देते हुए कहा, मैं अब तुम्हें यह दिखाना चाहता हूँ और जानना चाहता हूँ कि आगे इस बारे में तुम दोनों का क्या ख्याल है। केन ने रुक्के थाम कर उसे खोले। रुक्का केन की बीवी के नाम था, जिसमें लिखी तहरीर उसकी शादीशुदा ज़िंदगी में आग लगा सकती थी। उसमें लिखा था, मिसेस ब्रैंडन, मेरे ख्याल से आपको अपने पति से पूछना चाहिए कि 22 तारीख की रात को वो जनाब अपनी दफ्तर की कुली कॉरेन स्टर्नवुड के साथ उसके पैडलर्स क्रीक वाले केबिन में क्या कर रहे थे। नाजायज़ ताल्लुकात में यकीन न रखने वाला आपका दोस्त। केन के झटके छूट गए। उसने कागज़ के उस रिक्के से निगाह उठाई और कॉरेन की तरफ देखा। कॉरेन अभी कागज़ पढ़ रही थी जिसमें लिखा था, मिस्टर जेफरसन स्टर्नवुड, अपनी बेटी से पूछिए कि 22 तारीख की रात को वो अपने पेडलर्स क्रीक वाले केबिन में अपने दफ्तर के कर्मचारी केन ब्रेंडन के साथ क्या कर रही थी। नाजायज़ ताल्लुकात में यकीन न रखने वाला आपका दोस्त। तभी लू उठ खड़ा हुआ और केबिन से बाहर की तरफ चल दिया। तुम दोनों आपस में सलाह मशवरा कर लो, उसने कहा। मैं अब तीन दिन बाद आऊँगा और मुझे उम्मीद है कि तब मौजूदा हालातों को देखते हुए तुम दोनों अपनी इस खस्ता पोजीशन के मद्देनज़र मुझे मेरी मांगी दस हज़ार की रकम डिलीवरी को तैयार रखोगे। केन और कॉरेन दोनों ने कुछ ना कहा। और अगर, लू ने उन्हें घूरा और अपने शब्दों को चबाते हुए कहा, ऐसा ना हुआ तो मजबूरन मुझे ये दोनों रुक के तुम्हारे पते पर रवाने करने होंगे। कहकर लू दफ्तर से बाहर निकल गया। पीछे अपने कांपते हाथों से केन ने रिकॉर्डर का स्विच ऑफ किया। तुमने ही सारी बातचीत रिकॉर्ड की है? कॉरेन ने उसके झक सफ़ेद पड़े चेहरे पर नजर डाली। हाँ। बढ़िया किया, वो बोली, लाओ अब ये टेप मुझे दे दो ताकि मैं इसे पुलिस के पास ले जा सकूं। क्या आप बकती हो? केन ने चीखते हुए कहा। क्या पहले ही हम किसी कम मुसीबत में हैं जो तुम्हें यह नया शोशा खड़ा करने की सूझी है? पुलिस ने अगर उसे इस ब्लैकमेलिंग की कोशिश में पकड़ भी लिया तो क्या होगा? उसका अंदाज बता रहा है कि ये काम कोई पहली बार नहीं कर रहा और उसे इस किस्म के गैरकानूनी कामों को करने का तजुर्बा है। पुलिस ने अगर उसे थाम लिया तो वो सबसे पहले मेरे और तुम्हारे संबंधों के बारे में मुंह खोलेगा और ऐसा करते ही मैं पूरी तरह बर्बाद हो जाऊंगा। तुम्हारा मतलब है कि हमें उस कमीने को दस हजार डॉलर दे देने चाहिए? मेरे पास इतनी बड़ी रकम नहीं है। मेरे पास भी नहीं है, और अगर होती भी तो मैं उसे एक नया पैसा नहीं देना था। भेज लेने दो उसे वो चिट्ठियाँ। मेरा बाप इस मामले में जो हाय हाय करेगा, जो वाही तवाही बकेगा, मैं उससे निपट लूँगी। मैं रो धोकर उसके सामने ऐसा ड्रामा करूँगी कि उसे यकीन हो जाएगा कि मेरे और तुम्हारे बीच ऐसा कुछ नहीं है।
केन ने जवाब नहीं दिया। वो अभी भी डरा हुआ था। शायद कॉरेन अपने बाप को संभाल सकती थी, लेकिन क्या वो भी अपनी बीवी को अपने वफादार पति होने का यकीन दिला सकता था? उसे लगा कि वो ऐसा करने में नाकामयाब था। ये उसके बस की बात नहीं थी। देखो केन, कॉरेन ने घड़ी पर निगाह डाली और वहां से बाहर निकलते हुए कहा, मुझे देर हो रही है, सो मुझे फौरन निकलना होगा, लेकिन जाने से पहले मैं बता दूं कि ब्लैकमेलर को रकम देने का तो सवाल ही नहीं उठता। अब तुम क्या करोगे ये तुम जानो, लेकिन बेहतर यही होगा कि तुम अपनी बीवी को भरोसे में लेकर ही कोई काम करो। हम्म, मैं सोचूंगा कि मुझे क्या करना है। ठीक है, सी यू टुमारो, कॉरेन ने हाथ हिलाकर कहा और बाहर निकल गई। पीछे अब दफ्तर में केन अकेला था। कॉरेन ने उसे सलाह दी थी कि वो अपनी पत्नी को भरोसे में लेकर ही कोई फैसला करे, लेकिन कैसे कैसे वो उसे भरोसे में ले? वो उससे सच नहीं बोल सकता और उससे झूठ बोलने पर वो उल्टा उस मामले में और गहरा फंसता जाएगा। अभी जो आग उसके घर के बाहर लगी हुई थी, वही आग उसकी शादीशुदा जिंदगी में उसके घर के भीतर तक पहुंच जाती। फिर जैसे ही लूका लिखा हुआ रुक्का उसके हाथ लगता तो वो फौरन झूठ पकड़ लेती। ऐसा झूठ बोलने का ना उसमें हौसला था ना तजुर्बा। उल्टा ऐसा झूठ उसे अपनी बीवी की नज़रों में और गिरा देता। पहले ही वो एक गलती कर चुका था और अब झूठ बोलकर एक और गलती नहीं करना चाहता था। इस ख्याल ने कि बेटी उसके झूठ को पकड़ सकती थी, उसे पछतावे और आतंक ने जकड़ लिया। उसने बहुत सिर खपाया, लेकिन आखिरकार इसी नतीजे पर पहुंचा कि इन हालातों में अब बेहतर यही था कि वो खुद बेट्टी के सामने जाकर सच्चाई कह दे और किसी तरह उसकी जान अब इस मुसीबत से नहीं निकल सकती थी। उसने अपनी घड़ी पर नजर डाली। साढ़े छह बजे थे। बेट्टी अब तक अपने काम से छुट्टी पाकर घर पहुंच चुकी होगी और अब अगर उसने अपनी गलती को सुधारना था तो फौरन घर जाकर बेट्टी के सामने वो कबूलनामा कर लेना चाहिए था। जितनी जल्दी उतना बढ़िया। ब्रेंडन ने अपना दफ्तर लॉक किया और कार स्टार्ट करके घर की तरफ रवाना हो गया। वो शाम का वक्त था और शहर की सड़कों पर गाड़ियों की लंबी कतारें रेंगती हुई आगे बढ़ रही थी। पूरे रास्ते केन बस यही सोचता रहा कि बेट्टी के सामने जाकर वो किन लफ्ज़ों में अपनी बेवफाई की हामी भरेगा और कैसे अपने किए पर शर्मिंदा होकर दिखाएगा। अपने दिमाग पर खूब जोर डालकर भी वो तय नहीं कर पा रहा था कि अपने पछतावे को वो किन शब्दों में कहेगा। इसी उधेड़बुन में वो घर पहुंचा। अपनी कार गैराज में पार्क करते हुए उसने देखा कि बेट्टी की कार पहले ही वहां मौजूद थी। साफ था कि बेट्टी पहले ही घर पहुंच चुकी थी। उसने कार से बाहर निकलकर लॉक किया, एक गहरी सांस ली और हौसला जुटाता भीतर लॉबी में पहुंच गया। केन, बेट्टी ने उसे वहां देखते ही कहा, ओ डार्लिंग तुम आ गए, मैं बस तुम्हें ही फोन करने वाली थी। केन ने महसूस किया कि बेट्टी पहले से ही परेशान लग रही थी। ओ माय गॉड, उसने सोचा, क्या वो कमीना लू यहाँ आकर अपनी बकवास कर भी चुका था?
क्या बात है हनी? उसने धड़कते दिल से पूछा, क्या कोई गड़बड़ है? माँ का फोन आया था, उसने रुआसी हालत में कहा, और वो कह रही थी कि पापा को हार्ट अटैक आया है। बेटी के माँ बाप अटलांटा में रहते थे और उसके पिता शहर के एक जाने माने अटॉर्नी थे। खुद केन को उनसे बहुत लगाव था। ये केन के लिए एक ऐसी खबर थी जिसके प्रभाव में वो एक बारगी तो अपनी मौजूदा दुश्वारी को भी भूल गया। क्या वो सीरियस हैं? उसने शौक से उभरते हुए कहा। हाँ, उन्होंने मुझे बुलाया है। ओह, तो मुझे एयरपोर्ट छोड़ दो, मैंने अगले घंटे उड़ने वाली फ्लाइट का टिकट ले लिया है। हाँ चलो। बेट्टी भीतर से अपना सूटकेस निकाल लाई। केन ने सूटकेस कार में रखा और बेट्टी को एयरपोर्ट छोड़ने चल पड़ा। मैं तुम्हें छोड़कर अकेला नहीं जाना चाहती थी, लेकिन मजबूरी है, बेट्टी ने कहा। तुम्हें परेशानी तो होगी, लेकिन। ओ नो, मेरी फिक्र ना करो, केन ने उसे तसल्ली दी, बल्कि काश मैं भी तुम्हारे साथ चल पाता। बेट्टी की आंखों में आंसू आ गए। केन ड्राइव करता रहा। अब वो इस नए शौक से उभर चुका था और एक बार फिर अपनी मौजूदा मुश्किल के बारे में सोच रहा था। वो बेट्टी से इस बारे में बात करना चाहता था, लेकिन उस काम के लिए ये सबसे गैर मुनासिब वक्त था। और फिर अगर बेट्टी एक हफ्ते घर से दूर रहे और इसी दौरान वो चिट्ठी उसके यहाँ डिलीवर हो जाए तो वो बड़ी आसानी से उसे नष्ट कर सकता है। बढ़िया। बेट्टी परेशान थी। उसके पिता अस्पताल में जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे थे, लेकिन इसके बावजूद केन ने बेहद इत्मीनान की सांस ली।